नमस्ते, कैसे हैं आप सब लोग? ये 5 चीज़ें तुरंत करना बंद कर दो, आज से ही करना बंद कर दो, वरना आपकी लाइफ पूरी की पूरी बर्बाद हो जाएगी। ट्रस्ट मी। अगर ये 5 चीज़ें आपके अंदर हैं या 5 में से एक भी चीज़ आपके अंदर है, मैं कहूँगी कि तुरंत बंद कर दो। आलस करना, अगर आप आलसी हो, आपको ऐसा लगता है कि आ, ठीक है यार, हम तो बस आराम करेंगे, आलस आलस तो मेरे अंदर से जाता ही नहीं, क्या करूँ, मुझे आलस बहुत आता है, छोड़ दो, ठीक है। ये आपने आदत बना ली है आलसी होने की, आपने आदत बनाई है अपने शरीर को आलसी रहने की, और बोल बोल करके और ज़्यादा आलस को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहे हो और आपको आलस बहुत अच्छा लगता है, ठीक है। उसकी बजाय उल्टा करना शुरू करो, ज़्यादा एक्टिव होना शुरू करो। जितना आलस आएगा ना उसको थप्पड़ ऐसे मारो, तू जितना आएगा ना बेटा मेरे पास में, क्योंकि वो आता नहीं है, हमें आदत है ना, हम जाते हैं उसके पास में। तो हम क्या करेंगे, आलस की दुकान पे जाने के बजाय हम एक्टिव होने की दुकान पर जाएँगे। जिस भी चीज़ पर आलस आएगा हम ज़्यादा काम करेंगे। ये मेरा खुद का आजमाया हुआ तरीका है। मुझे जिस भी चीज़ के ऊपर आलस आता है ना, जिस भी चीज़ के लिए मुझे ऐसा लगता है ना हम्म, आलस आ रहा है यार अभी, मैं उस चीज़ को ज़्यादा करती हूँ। तो मेरे धीरे धीरे ना माइंड ने ना ऐसे ले लिया है कि आलस अगर किया तो ये ज़्यादा करेगी। तो आलस करना बंद कर दो, क्योंकि ये आपकी लाइफ को, आपकी बॉडी को, आपके माइंड को, हर एक चीज़ को दीमक की तरह खोखला कर रहा है, ठीक है। दूसरी चीज़, नेगेटिव सोचना। नेगेटिव सोच अब ऐसी हो चुकी है कि बिल्कुल नेचुरल सी लगती है, एक्चुअली वो नेचुरल नहीं है। सो, कोशिश करें कि अगर आप बहुत ज़्यादा नेगेटिव सोचते हैं, बिल्कुल उसका उल्टा धीरे-धीरे करके ऑपोजिट, बिल्कुल पॉजिटिव सोचना शुरू करें, हैप्पी सोचना शुरू करें, अच्छा सोचना शुरू करें। जितना ज़्यादा आप हैप्पी सोचना शुरू करेंगे, धीरे-धीरे करके आपकी नेगेटिविटी की जो बाल्टी है वो कम होती जाएगी, ख़त्म होती जाएगी और आप पॉजिटिव थॉट्स की तरफ आगे बढ़ जाएंगे। जब आप पॉजिटिव थॉट्स की तरफ भी आगे बढ़ेंगे तो भी नेगेटिव थॉट्स आएंगे, लेकिन पॉजिटिव थॉट्स का जो फ्लो होगा वो ज़्यादा होगा और आपकी हेल्प होने लगेगी, ठीक है। नेगेटिव थॉट्स हमारे मेंटल स्थिति को पूरी तरीके से ख़राब करती हैं, हमें डैमेज करती हैं, हमारी लाइफ को ख़राब कर रही होती हैं, हमारा एक एक दिन, एक एक पल, एक एक चीज़, सारी की सारी चीज़ें जो है ना वो ख़राब हो रही होती हैं। तो इसलिए आप आलस करना बंद करें और नेगेटिव सोचना बंद करें, ठीक है। इसके बाद जो तीसरी चीज़ है, काम को टालने की आदत है आपको। आप आलसी नहीं हैं, लेकिन आपको काम को टालने की आदत है। आज नहीं करेंगे कल करेंगे, कल नहीं करेंगे परसों करेंगे, परसों नहीं करेंगे तब कर लेंगे, आज ही करेंगे। और जिस काम के लिए ये थॉट आ जाएगी ना कि कल करेंगे, तो उसको तो हम पक्का ही आज करेंगे और अभी के अभी उसको हम निपटाएंगे।
क्योंकि ये एक सोच है कि आज नहीं करेंगे, कल करेंगे, कल नहीं करेंगे, परसों करेंगे, परसों नहीं करेंगे, फिर करेंगे, फिर नहीं करेंगे, फिर करेंगे, एक हफ्ते के बाद करेंगे। ये जो सोच है ना, ये पैटर्न्स बन रहे हैं हमारे, तो हमें इसे तोड़ना है, क्योंकि ये किसी भी तरीके से हमारे लिए फ़ायदेमंद तो है नहीं, हमारे लिए कुछ अच्छा तो नहीं कर रहा है, है ना, कोई अच्छी चीज़ तो हमारी Life के अंदर ऐड नहीं हो रही है। तो इसलिए अब हमें पूरी तरीके से बहाने बनाना, काम को जो टालना है वो बंद करना है, पूरी तरीके से एक्सक्यूज़ेस देना बंद करना है। बहुत बार होता है कि हम एक्टिव हैं पर उस एक काम को हम टाले जा रहे हैं कि हम बाद में कर लेंगे, तो ये हमारे माइंड के पैटर्न बन रहा है, ठीक है। तो ये अगर माइंड का पैटर्न बनता जाएगा तो ये हमारे लिए ही हार्मफुल है और ये किसी भी तरीके से हमें सहायता नहीं पहुंचाएगा, ठीक है। इसके बाद का जो पॉइंट है, एक्चुअली मैंने ना, आ, फाइव पॉइंट्स को लिखा हुआ था क्योंकि बहुत सारे अलग-अलग पॉइंट्स थे जिसके ऊपर मैं काम कर रही थी, तो मुझे लगा कि मैं पॉइंट को अगर मुझे ज़रूरत पड़ेगी तो मैं याद कर लूँगी। मैंने यहाँ पर इसके अंदर ही लिखा हुआ था। टाइम की बर्बादी करना, टाइम की बर्बादी पूरी तरीके से बंद कर दें, क्योंकि ये इतनी कीमती चीज़ है जो आप पूरी दुनिया का पैसा दे करके भी वापस नहीं लेके आ सकते, यकीन मानिए। तो टाइम की बर्बादी करना आप बंद कर दें, बिल्कुल बंद। जहां आपको लग रहा है कि आप अपना टाइम वेस्ट करते हैं, गॉसिपिंग में आप टाइम वेस्ट करते हैं और बहुत अलग-अलग तरीके की ऐसी चीज़ें, स्पेशली ये रील्स वगैरह का जो अब ये टाइम आ गया है, यहाँ पर अगर आप अपना टाइम वेस्ट करते हैं, समझो कितनी प्रीशियस चीज़ आप कहाँ पर वेस्ट कर रहे हो यार। मतलब इससे बड़ा नुकसान मुझे लगता नहीं है कि ज़िंदगी में कभी भी कहीं पर भी होता है। समय की बर्बादी से बड़ा नुकसान इस पूरी दुनिया के सबसे बड़े नुकसानों में से भी बड़ा नुकसान है। तो ये तो आपको तुरंत ही बंद कर देना चाहिए। आपको देखना है कि आपके पिछले कई घंटे कहाँ गए हैं, कैसे गए हैं। अगर आपका कहीं पर भी टाइम वेस्ट होता है, आप टाइम वेस्ट करते हो, आपको टाइम वेस्ट करने की आदत पड़ी हुई है, उसको भी आप तुरंत से बंद कर दें, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। क्योंकि अगर आप टाइम वेस्ट करते रहे तो आपकी Life पूरी तरीके से ख़राब हो जाएगी और एक, एक दिन के बाद कुछ नहीं बचेगा, कुछ नहीं। क्योंकि जो कीमती समय पर आप समय का इस्तेमाल नहीं करेंगे तो फिर समय आपका ऐसा वाला इस्तेमाल करेगा कि आप कहीं के नहीं रहोगे, ठीक है। इसके बाद है हम, ये बहुत इंपॉर्टेंट है जो मैं अब आपको बताने वाली हूँ। कुछ भी नहीं सीखना और ये सोच लेना कि मुझे सब पता है। ये अगर आदत है ना आपके अंदर, हाँ मुझे सब पता है, हाँ ऐसा होता है, हाँ हाँ हाँ, हाँ देख लेंगे, हाँ इसको कर लेंगे, हाँ ठीक है ठीक है, इसको सीखने की क्या ज़रूरत है, तो कुछ भी ना सीखना, बी अ लर्नर, एक लर्नर बने। अगर ये चीज़ है ना आपके अंदर, आपकी ग्रोथ को रोक देगी, बहुत बुरी तरीके से रोक देगी। क्योंकि आप जितने ज़्यादा लर्नर बने रहेंगे और इस एक चीज़ को हटा देंगे कि नहीं यार मुझे पूरे दुनिया का, पूरे ब्रह्मांड का सब नहीं पता है, नहीं पता यार, हम एक इंसान है, हमें सब कुछ नहीं पता होता।
तो उसको पता करने में आपकी जो ग्रोथ होती है, आप जो अपने आप को चेंज करते हैं, आपका माइंड जो एक्टिव होता है, आपके अंदर एक सीखने की चाह होती है, आपके अंदर कुछ जानने की चाह होती है, ये चाह को ही वहीं पर रोक दिया जाता है जहाँ पर हमारी ऐसी कोई हैबिट होती है कि हाँ ठीक है, मुझे तो सब पता है, हाँ हाँ सब पता है, सब पता है। तो इतनी तोप बनने की ज़रूरत है, नहीं पता है, नहीं पता है भाई, पूरी दुनिया का सब कुछ मुझे नहीं पता है, ये बोल देने में शर्म कैसी? और ये सच है, नहीं पता है। तभी तो मैं जान पाऊँगी ना कुछ, तभी तो मैं जान पाऊँगा ना। तो अगर ऐसा है ना तो इस हैबिट को छोड़ दीजिए। आपके अंदर भी अगर ये वाली बात आती है ना, हाँ मुझे पता है, नहीं नहीं पता, और क्यों पता करना है सब, मुझे जानना है, उस एरिया के बारे में भी जानना है जहाँ मुझे लगता है कि हाँ मुझे पता है। बहुत सारी चीज़ें ऐसी वहाँ से निकल करके आएँगी जो हमें नहीं पता होगा, लेकिन उसको जानेंगे तो हमारी समझ बढ़ेगी, हमारा माइंड खुलेगा, है ना, नई थॉट्स आएँगी, नए विचार आएँगे, नए तरीके से वो दिमाग काम करना शुरू कर देगा। तो अगर ये पाँच इंपॉर्टेंट चीज़ें, सोचिए कितनी इंपॉर्टेंट होंगी कि मैंने इनको ना डायरी में लिखा था कि मुझे याद रहे, और ये पाँच इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि मुझे आपके साथ शेयर करनी है, जिसके बारे में नॉर्मली लोग नहीं बात करते हैं, टाइम की बर्बादी के लिए बात करते हैं, आलस ना होने के लिए बात करते हैं, बाकी जो ऐसी चीज़ें हैं जो हमारे अंदर होती हैं पर हमें पता नहीं चलती हैं, उसके बारे में ज़्यादा बात नहीं होती है। तो मुझे लगा कि इन पॉइंट्स को आप लोगों के साथ में डिस्कस करना चाहिए और आपको बोलना चाहिए कि ये पांच चीज़ें अगर आपके अंदर हैं, पांच में से एक भी चीज़ आपके अंदर है तो इसे छोड़ दो, अदरवाइज़ आपकी लाइफ ख़राब हो जाएगी। अपनी लाइफ को अच्छा बनाना है ना तो इन पांचों की पांचों चीज़ों को अपनी लाइफ में से रफा दफा करो और नई लाइफ की शुरुआत करो। अपना अपना रखिए ख्याल, अपने आप से कीजिए ढेर सारा प्यार ताकि आप अट्रैक्ट करें ढेर सारा प्यार। Love you, Tata.